नमस्कार, जोहार दोस्तों, मेरा नाम है अरूप और स्वागत है आप लोगों का फिर से एक बार View of Rangapara YouTube channel में। तो दोस्तों, हमारे जो पिछले video S T S C act part one, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि कैसे अगर असम के आदिवासी लोगों को अगर एसटी का स्टेटस मिल जाता है तो कैसे हमारे जो आदिवासी बहन बेटियां हैं उनकी सुरक्षा होती है, कैसे उनको एक अनोखा संवैधानिक सुरक्षा कवच मिलता है। तो ये वीडियो है S T S C part two, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे सरकारी नौकरी में एसटी स्टेटस का जो कोटा होता है, रिजर्वेशन कोटा होता है, वो कैसे फ़ायदा पहुंचाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि अगर आप एस टी एस सी की अगर मांग कर रहे हैं सरकार से तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बीच में मत छोड़ दीजिएगा, वरना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा दुख की बात यह है कि पूरे देश में तो फ़िलहाल तो अब ये मांग चल रही है कि जो ये एसटी स्टेटस है या फिर जो ये रिजर्वेशन कोटा रखा जाता है जो सरकारी नौकरी पे जो पिछड़े लोगों के लिए, इसको अभी हटा देना चाहिए। क्योंकि लोगों को लगता है कि जो पिछड़े लोग जो पहले जिनके लिए ये रिजर्वेशन कोटा जो बनाया गया था वो लोग अब काफ़ी डेवलप हो गए हैं, काफ़ी बराबरी में आ गए हैं, तो इसलिए सबको ये जनरल कोटे में ला देना चाहिए, सबको समान कर देना चाहिए, इस सिस्टम को हटा देना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि जो हमारे असम के आदिवासी लोगों को है उनको आज तक एसटी का स्टेटस नहीं मिला, जबकि उनको बहुत पहले मिल जाना चाहिए था। क्योंकि मैं अगर अपना पर्सनल राय बताऊं तो मुझे, मैं जब उनको देखता हूं तो मुझे लगता है कि हाँ, वो अभी भी बहुत ही पिछड़े हैं, उनको दुनिया के साथ मिल के चलने के लिए, ताल से ताल मिलाने के लिए उनको मदद की ज़रूरत है, लेकिन उनको आज तक एसटी का स्टेटस नहीं मिला है। तो ये मैं अपना पर्सनल राय बता रहा हूँ, ये मैं किसी के खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ। खैर ये बात अलग है, इसमें हम कभी और दिन डिस्कस डिस्कस करेंगे। तो फ़िलहाल तो आज मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा बिल्कुल आसान भाषा में कि देखिए कैसे जो होता है, जो एसटी स्टेटस जब मिलने के बाद जो रिजर्वेशन कोटा है उस पर जो शेड्यूल ट्राइब लोगों का जो हिस्सेदारी होता है वो कितना होता है। एसटी जो रिजर्वेशन जो कोटा होता है सरकारी नौकरी जब देते वक्त वो कोटा किस तरह का होता है, उसमें कितना हिस्सेदारी होता है। तो आप इस चार्ट को ध्यान से देखिए।
तो यही है वो चार्ट जिसे आप देख के आसानी से समझ पाएंगे कि S T, S C, O B C और जो इकोनॉमी वीकर सेक्शन उन लोगों को कैसे ये रिजर्वेशन कोटे से फ़ायदा पहुंचता है।
तो देखिए सबसे पहले जो इसमें जो है मैं आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, तो आप समझ जाएंगे बहुत ही जल्दी। तो देखिए ये जो फर्स्ट नंबर, पहले नंबर पे है यहाँ पे कैटेगरी है, तो दूसरे नंबर पे यहाँ पे रखा गया है रिजर्वेशन परसेंटेज, उसके बाद है नंबर ऑफ सीट रिजर्व, उसके बाद है number of total seat for competition. तो अब इसको मैं आपको समझाता हूँ। देखिए ये जो कैटेगरी में है सबसे पहले नंबर पर रखा गया है इकोनॉमी वीकर सेक्शन, यानी कि जो आर, जो लोग आर्थिक रूप से या जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, मतलब पढ़ाने के या फिर नौकरी के लिए या कुछ भी कह लीजिए, जो गरीब लोग होते हैं उनको यहाँ दस परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है। उसके बाद ओबीसी की बात कर लीजिए। ओबीसी का मतलब ये है कि जैसे कि मान लीजिए जो पिछड़े जाति होते हैं, जो बहुत गरीब नीचा जो नीचे जाति के होते हैं, उनके लिए सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन है। उसके बाद शेड्यूल कास्ट के लिए है आपका पंद्रह परसेंट रिजर्वेशन। उसके बाद एसटी शेड्यूल ट्राइब के लिए है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट रिजर्वेशन। उसके बाद जनरल के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं होता है, जनरल के लिए फोर्टी पॉइंट फाइव सीट है। तो अब मान लीजिए जो उदाहरण के तौर पे आप मान लीजिए कि अब हम भारत जो सरकार जो है, सरकार ने हज़ार एक हज़ार नौकरी का पोस्ट नया निकला, तो उसमें कहा सरकार ने आइए एक हज़ार पोस्ट खाली है नौकरी का, आप लोग आके नौकरी कीजिए। तो उसमें क्या है, सरकार ने क्या रखा है, उसमें रिजर्वेशन रख दिया है सरकार ने। अब अब हज़ार सीट के जो मुताबिक जो उसमें उन्होंने ये सौ सीट, पहला जो ये सौ सीट ये रखा है इकोनॉमी वीकर सेक्शन के लिए, यानी कि जो गरीब लोग हैं उनके लिए, जो यहाँ तक पहुँच नहीं सकते उनके लिए सौ सीट रिजर्व करके रखा है। तो उसके बाद दो सौ सत्तर यानी कि सत्ताईस परसेंट का दो सौ सत्तर होता है, हज़ार में सब निकाल ले, तो ओबीसी कास्ट के लिए जो गरीब कास्ट है, गरीब लोगों के लिए दो सौ सत्तर सीट यहाँ रिजर्व करके रखा है। उसके बाद शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए यहाँ डेढ़ सौ सीट रिजर्व है कि डेढ़ सौ सीट में उन्हीं को जगह दी जाएगी। उसके बाद एसटी शेड्यूल ट्राइब के लिए यहाँ पे पचहत्तर यानी कि सेवेंटी फाइव सीट है और जनरल लोगों के लिए चार सौ पाँच सीट है। जो ये तो रिजर्व नहीं है, इसमें कोई भी कंपटीशन कर सकता है। अब देखिए, अब इसमें जो कंपटीशन के मामले में जब आ जाते हैं तो यानी कि जो ये फर्स्ट है इकोनॉमी वीकर सेक्शन में जो लोग हैं, जो सौ लोग जो पहले से रिजर्व है, वो वो लोग तो यहाँ तो फाइट कर सकेंगे इस जो इस नौकरी के लिए, लेकिन उनको यहाँ जो ये जो जनरल कैटेगरी में जो चार सौ पाँच सीट है वो इस पर भी फाइट कर सकते हैं, वो चाहे तो यहाँ से भी एंट्री कर सकते हैं। तो ये भी, तो इसको मिला के कुल मिला के उनके कंपटीशन के लिए हो जाते हैं पाँच सौ पाँच सीट हो जाते हैं। तो उसका ओबीसी की बात करें तो ओबीसी को तो यहाँ दो सौ सत्तर सीट जो रिजर्वेशन तो मिल रहा ही है, लेकिन ये जो ये चार सौ पाँच है इसको अगर जोड़ दें तो इसमें भी वो कंपटीशन कर सकते हैं, मतलब यहाँ से भी एंट्री उस, उनकी हो सकती है। तो कुल मिला के उनका हो गया सिक्स सेवेंटी फाइव।
उसके बाद ठीक एसटी का भी, एस सी, सॉरी, एस माफ़ कीजिएगा, एस सी का भी ऐसा ही है, उनके लिए डेढ़ सौ सीट रिजर्वेशन है, लेकिन डेढ़ सौ सीट के अलावा वो चार सौ पाँच सीट में भी कंपटीशन कर सकते हैं नौकरी के लिए। तो यह हो गया फाइव हंड्रेड फिफ्टी फाइव उनके लिए यह कंपटीशन कर सकते हैं उनके, आ, उनका। तो उसके बाद आता है एस टी। एस टी लोगों के लिए साढ़े सात परसेंट जो रिजर्वेशन है, यानी कि सेवेंटी फाइव सीट तो रिजर्व रहेगा ही, प्लस उनका जो ये चार सौ पाँच है इस पर भी वो कंपटीशन कर सकते हैं। तो ये इस तरह से काम करता है। उसके बाद ये, ये है जनरल कोटे की बात करें तो जनरल कोटा में जो ये जो चार सौ पाँच है, तो ये जो इनका जो है ये चार सौ पाँच ही रहेगा, इनका इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं, यानी कि जनरल कोटा के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं होता।
तो ये तो था रिजर्वेशन कोटा का चार्ट, जिसमें आपने देखा कि किस कैटेगरी के लोगों को कितना परसेंट सीट मिलता है और उनके लिए कितना रिजर्वेशन रहता है सरकारी नौकरी में। लेकिन इसके अलावा और किस तरह से फ़ायदा होता है, और इस तरह से फ़ायदा होता है कि अगर आप एसटी कैटेगरी के हैं तो जो सरकार क्या करते हैं, जो अगर सरकार ने जैसे कि मान लीजिए उदाहरण के तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ कि सरकार ने जैसे कि एक हज़ार नौकरी की जो पोस्ट निकाली है, तो उसमें सरकार क्या करेगी, जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं, जो सामान्य लोग हैं, उनके लिए क्या कहेगी कि आपको कम से कम नब्बे परसेंट मार्क लाना होगा, तब जाके हम आपको यहाँ एंट्री देंगे, इस नौकरी पे आप एंट्री ले सकते हैं। मतलब एक कट आउट मार्क जो होता है उनके लिए अलग रखा जाता है। लेकिन यहाँ अगर आप रिजर्वेशन कोटे से आते हैं, आपके पास एसटी स्टेटस का जो दर्जा है, तो आपको यह स्पेशल फ़ायदा मिलेगा। स्पेशल फ़ायदा कैसे मिलेगा कि सरकार आपको कहेगी जो ये कैटेगरी के लोग हैं, ओबीसी या फिर एससी एसटी जो भी है, इनको कहेगी कि नहीं, आपको बस साठ परसेंट मार्क लाना है, ये कट आउट रेट हम जो मार्क्स है आपके लिए रखे हैं, आप इतने में ही यहाँ एंट्री कर सकते हैं, आपको नौकरी दे दिया जाएगा। तो एक तरह से कहा जाए तो ये एक बहुत ही बड़ी बात है और अच्छी बात होती है जो एसटी स्टेटस के लोगों के लिए। इसीलिए लोग कहते हैं कि हमें एसटी चाहिए, एसटी चाहिए, और आ, हमारे जो आदिवासी लीडर प्रदीप नाग जी भी यही कह रहे हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि जो एसटी का जो स्टेटस का जो महत्व होता है वो कितना होता है, ये इस चार्ट के ज़रिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को इस टॉपिक के बारे में काफ़ी हद तक कुछ समझ में आया होगा, और अगर समझ में नहीं आया तो उसके लिए भी कोई टेंशन की बात नहीं है। आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं, आप हैशटैग आस्क अरूप लिख के हमें अपना स्पेस दे के अपना सवाल लिख सकते हैं। आप कोई भी अगर सवाल पूछ सकते हैं इन सब चीज़ों के बारे में, हम आपको ज़रूर जवाब देंगे अपने अगले वीडियो में आपके इन सब सारे कमेंट्स का। तो इस वीडियो में बस इतना ही। तो अगली बार आएंगे एक और नए टॉपिक लेके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आ, आप अगर वीडियो को लाइक करते हैं तो हमारे जो ये हमारा जो ये मेहनत है, ये वीडियो यूट्यूब के एल्गोरिदम पे रैंक करता जाता है और हमें भी काफ़ी उत्साह मिलता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी अगले बार मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल View of Rangapara को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।